ओम स्रीक अनिशाइन अमदूस्तू एश्टू समधान यूट्यूब चैनल में आपका हार्दिक स्वागत है दोस्तो आज की इस वीडियो में हम बात करने वाले हैं 23 अक्टूबर सौंबार के रासी फल के बारे में की हाँ दिन मिथुन रासी वालों के लिए कैसा रहने वाला है किन-किन चीजों से इनको फाइदा होगा किन-किन चीजों से इनको सावधान रहना होगा इनकी लव लाइफ कैसी रहेगी करियर कैसा रहेगा बिजनिस और व्यापार कैसा रहेगा और स्वास्थ की महत्पपूर्ण जानकारी हम आपको देंगे और इस वीडियो के अंत में हम आपको एक उपाई भी बताएंगे जिससे आप अपने आज के दिन को रिभी अच्छा और भैतर मना सकें दोस्तो आगे वीडियो सुरू करने से पहले मेरी आप लोगों से रिक्वेस्ट है अगर आप हमारे इस चैनल पर नए हैं तो चैनल लोग सब्सक्राइब करें साथ में नोटिफिकेशन बेल को भी दबाएं जिससे समय समय पर आप लोगों तक हमारी ने वीडियो पहुंच सके चली दोस्तो बात करते हैं कैसा रहेगा मिथुन रासी वालों के लिए सौंबार का दिन सबसे पहले बात करते हैं कि आपके लिए आज पॉजिटिव रहने वाला है दोस्तो आज कुछ राजनितिक लोगों से मुलाकात आपकी लोग प्रियता को बढ़ाएगी साथ ही जन संपर्क का दाइरा भी विस्थ दित करेगी संतान की तरफ से उनके करियर को लेकर आज कोई सुब समाचार आपको मिल सकता है आपका सिद्धानतवादी दरश्टिकॉन समाज और धार्मिक इस्थल में आपको सम्मान जनक उपादी प्रदान करवा सकता है साती धार्मिक और आध्यात्मिक गत्य वीदियों में आज आपका महत्पपूर्ण योगदान रहेगा प्रॉपर्टी संबंदित कोई रुका हुआ काम पूरे हुनी की आज संभाव ना है दोस्तो आज के दिन का समय आपको अच्छे बुरे की समझ दे रहा है साती भग्य और संतान संबंदित कामों में भी सुविधा प्रदान कर रहा है आपका विवेक और आदर्स वादी स्वभाव आपके लिए आज महत्पपूर्ण उपलब दियां दिलाएगा दोस्तो आज ग्रह इस्तिती आपके लिए काफी संतोस जनक है जो लोग आपके खिलाफ थे आज वही आपके पक्ष में आएंगे और संबंदों में भी काफी सुदार आएगा सभी काम आज सांतिपूर्ण तरीके से संपन होते हुए चले जाएंगे दोस्तो भावुकता की बजाए वेवारिक दस्टिकोन आपके कामों में सायक रहेगा आपकी सकारात्मक वे संतुलित सोच आपको आगे बढ़ने और अपने कारों को सुचारों रूप से संपन करने में मदद करेगी दोस्तो घर में किसी धार्मिक उत्सव के आयोजन की भी आज योजना वनेगी आप दोबारा से अपने आपको तरो ताजा महसूस करेंगे साथ ही रुकी हुई बड़ी पेमेंट आज मिलने से आर्थिक इस्तिती में काफी हद तक सुधार आ जाएगा जिससे आपको काफी सुकून मिलेगा और आपका मन बहुती प्रसन रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जापके लिए क्या नेगेटिव हो सकता है दोस्तों किसी भी प्रकार की उधारी से आज दूर रहें धनके लेंदेन संबंदी कारें करने से छल या धोके के आप सिकार हो सकते हैं कोई भी काम करने में जादा सोच विचार में समय ना लगाएं इस से समय आपके हाथ से निकल सकता है सामाजिक रिस्तों को मदूर बना कर रखना आवश्चक है कभी कभी कुछ नकार अत्मक पुरानी बातें दुबारा उठ सकती है जिसकी वजह से आप अपने मनोवल में काफी हद तक कमी महसूस करेंगे अपने स्वयभाव को पोजेटिव ब नाजायज फायदा उठा सकते हैं जिससे आपकी मन इस्तिती कुछ विचलित हो सकती है दूसरों के मसले सुल जाने में आपके कई महत्पपूर काम भी रुख सकते हैं दोस्तों किसी के साथ कोई वादा किया है तो अवश्चे पूरा करें नहीं तो समाज में आपकी छवी बिगड सकती हैं और कुछ लाबदाएक मोके भी आपके हाथ से निकलने की आज संभाव ना हैं दोस्तों साथि साथ दिखावे की प्रवर्ती से भी आप दूर रहें इस समय धन संबंदी कुछ नुकसान दाएक इस्तितियां प्रतीत हो रही हैं इस लिए किसी भी प्रकार क निवेस को आज फिलाल टाल दें संपत्ति संबंदित विवाद के मामलों में भी ध्यान रखें कि भाईयों के साथ संबंद खराब ना हो बच्चों की गतिविदियों पर ध्यान रखने की अतियावशक हैं उनके कुछ गलत आदते या संगत उन्हें परिशानी में डाल सकत हैं उन्हें शकारात्मक कारों में व्यस्त करना अति आवशक हैं जो उनके भविश्य के लिए काफी लाबदायक साबित होगा दोस्तों बात कर लेते हैं आज आपकी लव लाइफ कैसे रहने वाली हैं दोस्तों घर का माहौल अनुशासित और आज खुशन मा रहेगा प्रे विश्वास काफी अच्छा बना हो रहेगा दोस्तों नजवी के दिस्तेदारों से मेल मिलाप और घूमने फिरने का आज प्रोग्राम बन सकता है जिससे घर परिवार में वातावरन खुसनमा और सुकत बना रहेगा दोस्तों बात कर लेते हैं जब का वैवेशाय केरियर कै दिये गए ठोस निर्णे बहतरीन साबित होंगे और कामियाबी भी आपको अवश्य मिलेगी आज मार्केटिंग तथा पेमेंट कलेक्ट करने जैसे कारों में समय अधिक व्यतीत करें शेयर वे रिस्क प्रवर्ती वाले कामों से दूर रहें आपके साथ चल या धूका धड दोसी के द्वारा लड़ाई जगडे जैसी इस्तिती बन रही है कुछ कानूनी या निवेस संबंदित जटिलताओं का भी आज आपको सामना करना पड़ सकता है व्यवसाइक कार्य प्रणाली में बदलाव लाना आपके लिए आवश्यक है जिससे और अधिक बहतर पैणाम आपको हांसिल हो सकें दोस्तों व्यवसाइक प्रतिष्ठान में अनुबवी और परिवार के वरिष्ट जनों की अनुमती और सहमती से कार्य करने से काफी समस्यें आसानी से हल हो जाएंगी धन के लेन देन संबंदित कार्य में अचानक से कोई लाबदाइक इस्तिती आज बनेगी जिससे आपको काफी खुसी का अनुबव होगा दोस्तों कार्य छित्र में जो आप बदलाव सम्मंदित योजनाएं बना रहे हैं उन सभी पर अमल करने का आज उचित समय नहीं हैं इस समय अपनी अधिक्तम उर्जा निवेस सम्मंदित कार्यों में लगाएं वर्त स्वास्त बहुती अच्छा रहेगा परंतु फिर भी दिन चरिया को वेवस्तित बना कर रखना आपके लिए अतियावशक है इसके लिए आप अपने खान पान पर ध्यान दें और आप अपने स्वास्त को और भी अच्छा रखने के लिए रोजाना योग करें वयाम करें स् लेते हैं आज आपके लिए विशेश हुपाई क्या हैं दोस्तो आज आप इशनान आदीशे निर्वत रहोने के बाद भगवान भुले नात को तिल और जो अर्पित करें और शाति साथ माम मिर्तुंजय मंतर का एक सो आठ बार रुद्राक्ष की माला से जाप करें जाद दोस ही सुब फलो की प्राप्ति होंगी और आपके समस्त कारें भगवान भुले नात के आसरवाद से बहुत यासनी से बनते चले जाएंगे दोस्तो भगवान भुले नात का असरवाद आपको प्राप्त हो सच्छे दिल से कमेंट्स बोक्स में जै भुले नात अवश्य लिखे और वीडियो को लाइक करना ना भूलें धन्यवाद